इस वीडियो में हम अंग्रेजी में anuvad करना सीखेंगे। अंग्रेजी में anuvad करने का मतलब होता है इंग्लिश में ट्रांसलेट करना, translation. ठीक, तो translation कई प्रकार के होते हैं। देखिए, जो tense के अंतर्गत पढ़े जाते हैं उनका आपको अलग से पढ़ना पड़ता है, और जो बेसिक लेवल होते हैं तो इस वीडियो में हम सरल सरल और बेसिक लेवल के translation बताएंगे, और सारे ये translation अलग-अलग टाइप के मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला वाक्य दिया गया है, यह एक घड़ी है। तो यह, वह, इस तरह के अगर translation होते हैं तो ये बहुत ही सिंपल होते हैं, इनको ध्यान से समझिए। पहले क्या लिखते हैं, पहले हम यह की अंग्रेजी लिख देते हैं। तो यह की अंग्रेजी होती है this, T H I S, ठीक, ये हो गई दिस। इसके बाद है की अंग्रेजी लिखते हैं। नंबर आप लोग पहले डाल लीजिएगा, ये एक नंबर है, ये दो नंबर, ये तीन, ये चार। पहले यह की अंग्रेजी लिख देंगे, फिर है की, तो है की अंग्रेजी होती है इज, और एक की अंग्रेजी होती है ए, और घड़ी की अंग्रेजी होती है W A T C H. This is a watch, यह एक घड़ी है। दूसरा वाक्य दिया गया है, vah ek kursi hai। तो वह की अंग्रेजी होती है T H A T, that, that means वह। इज की अंग्रेजी, है की अंग्रेजी इज हो गई, और एक की अंग्रेजी ए, और कुर्सी की अंग्रेजी होती है chair, C H A I R. ठीक, ये भी वाक्य हो गया। तीसरा वाक्य दिया गया है, तुम्हारे पास एक टोपी है। इस तरह के जब सेंटेंस आ जाएं पास वाले, जैसे मेरे पास एक घड़ी है, तुम्हारे पास एक चैन है, इस तरह के आ जाएं तो इसमें हैज का प्रयोग किया जाता है और हैव का प्रयोग किया जाता है। ठीक, एच ए एस का प्रयोग या, या फिर एच ए वी ई का प्रयोग। तो एच ए एस का प्रयोग कब होगा? एच ए एस का प्रयोग तब होगा जब कर्ता एक वचन होगा। ठीक, अगर बहुवचन होगा तो हैव का प्रयोग होगा। ठीक, तो तुम क्या है, बहुवचन है। एक वचन कर्ता हम फिर से बता देते हैं, एक वचन कर्ता क्या होते हैं, किसी व्यक्ति का नाम हो, किसी व्यक्ति का नाम हो तो वो एक वचन होता है, का नाम, ये एक वचन होता है। ठीक, या फिर वह लिखा गया हो तो ये भी एक वचन होता है। ठीक, और अन्य जो कर्ता होते हैं जैसे तुम, हम, मैं, ये सारे बहुवचन कर्ता होते हैं। ठीक, तो चलिए तुम्हारे के हिसाब से हम पहले लिखेंगे तुम की अंग्रेजी, तो you, Y O U, you means तुम। इसके बाद तुरंत बाद जो ये पास है के लिए इज, आपको इज नहीं लगाना है, क्या लिखना है, हैज या हैव का प्रयोग करना है। तो इसके साथ लिख जाए, लिखेंगे हैव, क्योंकि बहुवचन करता है तो लिख देंगे हैव।
अब क्या लिख देंगे, एक टोपी, तो एक की अंग्रेजी ए और टोपी की अंग्रेजी कैप, सी ए पी, ठीक। ये बहुत ही सरल है, थोड़ा सा आपको सेंस लगाना, इसमें उस, उस तरह नहीं लिखना है जिस तरह पिछले वाले सेंटेंस में हमने लिखा कि इज का प्रयोग नहीं करना है, काहे का प्रयोग करना है, का। अगर कहीं पर लिखा गया हो पास है, ठीक, जैसे लिख, लिख दिया जाए मेरे पास एक गाड़ी है, तो हैव का प्रयोग करना है, ठीक। अब देखिए अगला वाक्य दिया गया है, मोहन के पास पांच कुत्ते हैं, तो मोहन किसी व्यक्ति का नाम है तो कर्ता एक वचन है, इसके हिसाब से पहले हम लिखेंगे कर्ता मोहन, मोहन की अंग्रेजी मोहन ही होगी। फिर हैज आ जाएगा, हमने बताया हैज या हैव, तो एक वचन कर्ता के साथ हैज। अब पांच कुत्ते की अंग्रेजी लिख देना है, ये सारा चीज की अंग्रेजी हो गई, इसकी भी हो गई, इसकी भी हो गई, इसकी भी हो गई, केवल इसकी बची है, ठीक, पांच कुत्ते की। तो पांच कुत्ते, five F I V E, और कुत्ते की अंग्रेजी होती है dogs, D O G S, बहुवचन है तो फाइव डॉग्स। अगला सेंटेंस जो दिया गया है, Ram Ghar jata hai, तो देखिए ये हमने translation ले लिया है tense वाला। जिन वाक्यों के अंत में ता है, ती है, ते हैं आदि शब्द आते हैं, प्रेजेंट इंडिफिनिट tense कहलाता है। तो उसके हिसाब से उसका भी आप नियम समझ लीजिए। उसके हिसाब से हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम कर्ता लिख देते हैं, फिर मुख्य क्रिया लिखते हैं, फिर उसमें अगर कर्ता एक वचन है तो यस या ई एस लगा देते हैं, यस या ई एस, फिर ऑब्जेक्ट जो भी वस्तु दी रहती है, फिर अन्य शब्द अदर वर्ड, ठीक, ये नियम होता है। कर्ता मुख्य क्रिया, अगर कर्ता एक वचन है तो यस या ई एस, अगर नहीं है तो नहीं लगाना है, और ऑब्जेक्ट अदर वर्ड। तो इसके हिसाब से देखिए क्या लिखा गया है, Ram Ghar jata hai, सबसे पहले हम लिखेंगे कर्ता राम। अब देखिए मुख्य क्रिया क्या है, जाना, जाना की अंग्रेजी होती है गो। अब कर्ता एक वचन है तो इसमें ई एस लगा देंगे, क्या लग जाएगा, ई एस। ये एस या ई एस लगाने का प्रोसेस क्या होता है इसको भी हम किसी वीडियो में बताएंगे, उस पहले आप ये नियम समझ लीजिए। राम गोज, अब उसके बाद घर की अंग्रेजी लिख देना है, लेकिन जब जाने की कहीं बात की जाती है तो एक प्रीपोजिशन लगता है टू, जाने में गोज के, गो के बाद तुरंत टू प्रीपोजिशन लगा करता है, और घर की अंग्रेजी होती है home. Ram goes to home, Ram घर जाता है, ये translation बन गया। तुम पुस्तक पढ़ते हो, यू, अब मुख्य क्रिया क्या है, पढ़ना, तो आर ई ए डी। अब इसमें एस या ई एस नहीं लगेगा क्योंकि तुम बहुवचन करता है। आगे क्या है, पुस्तक, पुस्तक की अंग्रेजी बुक, यू रीड बुक, बस ये tense बन गया, इसमें एस या ई एस लगाने की जरूरत नहीं है। अगला वाक्य दिया गया है, दीपा एक शिक्षिका है, तो दीपा की अंग्रेजी लिख देंगे दीपा और फिर इज, ये देखिए इसमें कोई भी tense नहीं बन रहा है तो पहले वाले tense के हिसाब से हल करेंगे। Deepa is a teacher, teacher means क्या होता है? शिक्षक या शिक्षिका। T E A C H E R, Deepa is a teacher. तुम एक कुम्हार हो, यू हो की अंग्रेजी होती है R, A R E R, इसको पढ़ते हैं आर, आर मीन्स हो। एक की अंग्रेजी ए और कुम्हार की अंग्रेजी होती है potter, P O double T E R, potter means कुम्हार। महिमा के पास पांच पेन हैं, महिमा हैज, क्योंकि एक व्यक्ति का नाम है तो एक वचन करता है, एक वचनकर्ता के साथ हैज। पांच pen, five pens, P E N S, ठीक। ये जो है translation हमने एक बार और भी बताया था, तुम्हारे मोहन के पास पांच कुत्ते हैं, उसी प्रकार का ये भी translation था। अब थोड़ा सा और अच्छे अच्छे translation सॉल्व करना बताते हैं। देखिए ये दिया गया है vah ek kutta hai, तो लिखेंगे वह की अंग्रेजी दैट इज ए डॉग, वह एक अंडा है। देखिए कुत्ता में हमने लिख दिया था ए, लेकिन इसमें थोड़ा सा चेंज होगा, क्या होगा आगे देखिए। पहले लिखेंगे दैट इज ए, अंडा की अंग्रेजी होती है एग, ई डबल जी, ठीक। अब देखिए चेंज क्या करना है, जब लास्ट वाला जो नाउन दिया गया हो, जैसे अंडा, अंडा की अंग्रेजी क्या है एग, ई डबल जी, है ना। तो जब लास्ट वाला नाउन दिया गया हो और उसकी अंग्रेजी अगर ए ई आई ओ यू इन पांचों में से किसी भी अक्षर से स्टार्ट हो रही हो, तो एक की अंग्रेजी ए ना लिख करके क्या लिखेंगे हम, एक की अंग्रेजी ए ना लिख करके ए एन लिखेंगे। क्या लिखेंगे, ए एन लिखेंगे, ठीक। कब लिखेंगे, जब लास्ट वाले नाउन की अंग्रेजी इन पांच अक्षरों में से स्टार्ट हो रही हो। तो देखिए इसमें ई से स्टार्ट हो रही है तो इसकी अंग्रेजी क्या लिख देंगे हम, एन लिख देंगे यहाँ पर, ए एन। एक की अंग्रेजी हम लिख रहे हैं, ठीक। दिस इज एन एग, यह एक अंडा है। अगला वाक्य दिया गया है, राम के पास एक गाय है। राम हैज एक गाय, एक गाय की अंग्रेजी होती है a cow, C O W. अगला सेंटेंस, तुम एक किसान हो, यू आर ए किसान की अंग्रेजी होती है farmer, F A R M E R, farmer means किसान। तुम्हारे पास एक ट्रैक्टर है। देखिए तुम्हारे की अंग्रेजी तो होती है योर, लेकिन जब कर्ता के रूप में तुम्हारे प्रयोग किया जाता है तो उसकी अंग्रेजी लिखी जाती है यू, आर नहीं लगाया जाता। ठीक, अगर ये कहीं पर दिया होता है तो योर की अंग्रेजी, तुम्हारे की अंग्रेजी योर लिखते हैं, लेकिन ये शुरुआत में अगर दे करके आए तो यू लिखते हैं। ठीक, तुम्हारे पास एक ट्रैक्टर है तो you have, H A V E. ये क्यों हमने बताया है, जब पास है का कहीं पर बताया गया हो तो है जे हैव का प्रयोग करते हैं, है ना। अब एक ट्रैक्टर तो a tractor, T R A C T O R, tractor. ठीक, मीरा खाना खा रही है। देखिए ये भी translation से रिलेटेड हमने एक वाक्य ले, ले रखा है, एक दो वाक्य। मीरा खाना खा रही है, तो ये जिन वाक्यों के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं होता है तो वहां पर पास्ट नहीं, प्रेजेंट कंटिन्यूअस tense होता है। क्या होता है? प्रेजेंट कंटिन्यूअस tense. देखिए इसको बनाने का क्या नियम होता है कंटिन्यूअस tense को बनाने का। सबसे पहले हम कर्ता लिख देते हैं, फिर सहायक क्रिया। सहायक क्रिया इसमें तीन होती हैं। सहायक क्रिया इज होती है, एम होती है, आर होती है। ये कब कब लगाना है? एक वचन कर्ता के साथ इज लगेगा, बहुवचन कर्ता के साथ आर, और कर्ता आई, आई का मतलब मैं, मैं कर्ता के साथ एम लगेगा। ठीक, फिर मुख्य क्रिया, मुख्य क्रिया जो कार्य किया जाता है और उसमें I N G जोड़ना है। ठीक, मुख्य क्रिया में धन ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का मतलब जो भी वस्तु दी गई हो, और धन अदर वर्ड, अन्य शब्द। ठीक, इस तरह ये वाक्य बनेगा। चलिए करके दिखाते हैं। सबसे पहले कर्ता लिखेंगे, Meera, M double E R A, Meera हो गया। अब मीरा एक वचन है तो एक वचन कर्ता के हिसाब से इज आ जाएगा। और खाना खाना की अंग्रेजी होती है ईट, ई ए टी, इसमें क्या जुड़ जाएगा? I N G, है ना, ईटिंग। और अन्य शब्द में क्या आ रहा है ऑब्जेक्ट में? फूड, फूड मीन्स खाना, तो F double O D. Meera is eating food, Meera खाना खा रही है। बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं। देखिए उसी से रिलेटेड ये भी tense हो गया है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे children, C H I L D R E N, children means बच्चे। अब मुख्य क्रिया वो सहायक क्रिया आएगी, तो सहायक क्रिया बहुवचन के साथ क्या लगता है? आर, ए आर ई।
फिर मुख्य क्रिया खेलना, खेलना की अंग्रेजी होती है play, P L A Y, और इसमें I N G जोड़ेंगे। और फिर अन्य अदर वर्ड या ऑब्जेक्ट में क्या बच रहा है, क्रिकेट, क्रिकेट की अंग्रेजी लिख देंगे C R I C K E T, cricket, ठीक, ये वन वाक्य बन गया। अब दिया गया है दो वाक्य, तो एक वाक्य हम बता देते हैं, एक वाक्य आपको बताना है। यह एक छाता है, तो लिखेंगे दिस, पहले नियम के हिसाब से is a umbrella, U M B R E double L A. अब देखिए कहाँ पर गलती हो रही है, हमने बताया था अगर लास्ट वाला कोई नाउन की शुरुआत ए ई आई ओ यू में से किसी से भी हो जाए तो एक की अंग्रेजी ए ना लिख करके एन लिखते हैं, ए एन, ठीक। तो यहाँ पर देखिए यू से स्टार्ट हो गई, हो गई है, जो पांच में से हमने बताया था ए ई आई ओ यू, तो यू से स्टार्ट हो रही है ना, तो इसलिए यहाँ पर एन लगेगा, ठीक। अब ये वाक्य आपको करना है, वह एक पंखा है, इसका translation आप करके कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही translation सीखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।